अभी कुछ दिन पहले इटावा में एक सड़क दुर्घटना हुई थी जिसमें दो लोगों की मौत और दो लोगों की आ, हालत काफ़ी गंभीर आ, बताई जा रही है। जिसमें आ, मौत जिसकी हुई थी उसमें यहाँ के भी एक व्यक्ति मौजूद हैं जिनका नाम जावेद मियाँ बताया जा रहा है। मैं अभी उन्हीं जावेद मियाँ के दरवाजे पे मौजूद हूँ और मैं दिखाना चाहूँगा ये उसी व्यक्ति के घर है जिनकी मौके पर ही मौत हो गई है, स्पॉट डेथ हो गई है। और ये आप देख सकते हैं घर की पहले आप स्थिति देख सकते हैं कि दरवाज़ा किस प्रकार से है और कहीं ना कहीं घर एक प्रॉपर तरीके से होना चाहिए था जो कि नहीं है। काफ़ी गरीब व्यक्ति रहे होंगे। मैं यहाँ पर आऊँगा, मैं परिवार पीड़ित के परिवार वालों से मिलने का प्रयास करूँगा। आप देख सकते हैं कि घर में काफ़ी मातम पसरा हुआ है। अ, मैं इस चीज़ को मैं बयां तो नहीं कर सकता, लेकिन मैं यहाँ कुछ लोग हैं रोते बिलखते नजर आ रहे हैं। अ, मैं उनसे तो बात नहीं करूँगा, अ, मैं किसी और से बात करने का प्रयास करूँगा। क्या नाम हुआ आपका, परिचय दीजिए।
मेरा नाम नाहिद निगार है। हम इनकी
अच्छा, जिन जिनकी मौत हुई है वो कौन थे आप?
मेरा जीजा थे।
अच्छा, आपके जीजा थे। तमाम आप लोग सभी लोग यहाँ पर मौजूद हुई हैं अभी।
जी।
उनके कितने बेटे हैं?
चार बेटे हैं, दो बेटी है, जिसमें एक बेटी ये, एक ये है, दो, एक यहाँ है, कहाँ एक यहाँ है, एक यहाँ है, लोग चार बेटा है, एक इनका बच्चा होने वाला भी है।
जी। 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 अ, मैं दिखाना चाहूँगा कि इस दर्द को शायद बिहार सरकार के लोग समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि ये दर्द एक गरीब व्यक्ति के मुख से बयां हो रहा है कि किस प्रकार से आप देख सकते हैं कि छोटे-छोटे दो बच्चे हैं और दो इनकी बेटियां हैं जो काफ़ी शादी की उम्र की भी हो गई हैं। अब इनका अ, आगे का जो भविष्य है वो सिर्फ और सिर्फ बिहार सरकार के लोगों के हाथों में है। गया हुआ व्यक्ति तो नहीं आ सकता, लेकिन कहीं ना कहीं उस परिवार का भरण पोषण अच्छी तरीके से हो सकता है। मैं उस बच्चों से बात करने का प्रयास करूंगा थोड़ा सा। क्या नाम हुआ बाबू आपका, अपना नाम बता दीजिए।
इकराम अली।
अच्छा, ये बताइए, आपको जो लोग देख रहे हैं क्या निवेदन करना चाहेंगे, कहना क्या चाहेंगे?
बोलो कि हमको सरकार से सहायता चाहिए,
देखिए देखिए ये शायद ये ये बच्चे अभी समझ भी नहीं पा रहे होंगे कि शायद इनके पिता का साया इनके सर से उजड़ चुका है।
पालन पोषण।
कहीं ना कहीं ये काफ़ी छोटे बच्चे हैं, काफ़ी ये चीज़ों को समझने में एलिजिबल नहीं है, लेकिन मैं दिखा सकता हूँ कि किस प्रकार से इस परिवार की हालत है। बाकी उनकी माता जी हैं, मैं उनकी माता जी से भी बात करने का प्रयास करूँगा। आ, आ, क्या नाम हुआ जी, अपना नाम बता दीजिए।
जरीना।
अच्छा, क्या कहना चाहेंगे कि मतलब सरकार से क्या मांग करना चाहेंगे अपने परिवार के लिए?
अब
अभी परिवार की स्थिति तो बहुत दयनीय है, क्या मांग करना चाहेंगे?
हमरा कुछो नहीं आवत।
अच्छा, आपको दिखाना चाहूँगा एक माता जी किस प्रकार से कह रही हैं कि हमको सरकार से कुछ नहीं कहना है। कहीं ना कहीं उनकी अभी डिप्रेशन की शिकार हो गई है, कहीं ना कहीं उनके दिमाग जो है ना, उस दिमागी संतुलन इतना खराब हो चुका है अपने बेटे के जाने की वजह से कि शायद वो कुछ बोलने की भी स्थिति में नहीं है। बाकी यहाँ पर और भी कुछ लोग हैं, मैं उनसे बात करने का प्रयास करूँगा। क्या नाम हुआ आपका?
नगमा निगार।
क्या कहना चाहेंगी?
हम कहना चाहेंगे सरकार ये लोग को ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करके ये लोगों से भविष्य बनाया, ये लोग को हेल्प करे।
जी, अगर हेल्प नहीं मिलता है तो इस परिवार की स्थिति भविष्य में किस प्रकार रहेगी?
हेल्प नहीं मिलेगा तो ये लोग आगे कैसे पढ़ाई करेगा, कैसे बढ़ेगा, कैसे ये लोग घर चलेगा।
इन लोगों का पढ़ाई लिखाई है, इन लोगों का घर कैसे चलेगा? सबसे बड़ा दिक्कत है कि इन लोगों का घर चलना मुश्किल है।
जी,
घर में कोई नहीं है कि हाँ इसका दाल रोटी कोई चला सके।
उनके कितने भाई हैं?
दो भाई है, वो भी उतना कमाई उमाई नहीं है, उसका भी छोटे छोटे बच्चा है।
जी जी।
दो भाई में एक ये थे, एक है, एक छोटा भाई है वो।
आ, मैं दिखाना चाहूँगा कि इनके दो भाई हैं, लेकिन उन दोनों भाइयों के भी कहीं ना कहीं परिवार है। वो लोग अपने परिवार के अलावा इस परिवार पर जितना हो सके उतना तो नज़र देंगे, जितना हो सके उतना तो करेंगे, लेकिन वो जो इनके पिताजी कर पाते थे वो शायद कभी नहीं कर पाएंगे। उनकी बच्ची से मैं बात करने का प्रयास करूँगा। क्या नाम हुआ आपका?
तस्मिया परवीन।
क्या कहना चाहेंगे? अभी तो आपके पिताजी इस दुनिया में नहीं है, लेकिन अगर आ, आ, बिहार सरकार के लोग आपको चाह जाएं तो जिस प्रकार से परवरिश आपके पिताजी कर रहे थे उस प्रकार तो नहीं, लेकिन कुछ हद तक आपकी ज़रूरतों को पूरा किया जा सकता है। क्या कहना चाहेंगे?
हमको पढ़ाई के लिए पै सरकार का ज़रूरत है पैसा।
जी,
खा, खाने पीने का ज़रूरत है।
पढ़ाई करते हैं आप? कौन से क्लास में?
सेवन।
सेवेंथ क्लास में। आ, आपका क्या नाम है?
राफिया खातून।
आप कौन से क्लास में पढ़ाई करते हैं?
नाइन।
नाइन्थ में। आ, मैं दिखाना चाहूँगा कहीं ना कहीं इन लोगों के आ, अभी अभी ये बताइए, आपके पिताजी के जाने के बावजूद आप अभी पढ़ाई में तो आपका मन लग नहीं पा रहा होगा, लेकिन क्या लगता है कि आप आपका पढ़ाई इसी तरह कंटिन्यू रह पाएगा?
जी, अगर सरकार मदद करे तो ज़रूर आगे बढ़ेगा। और हम।
सरकार मदद करे तो ज़रूर। आ, मैं निवेदन करूंगा, एक छोटी सी बच्ची है, वो किस प्रकार से कह रही है कि अगर सरकार चाह जाए ना तो हमारी मदद जरूर हो पाएगी, हम लोग फिर से स्कूल जा सकेंगे। आ, उनकी पत्नी है अभी ए, वो बात करने की स्थिति में नहीं है, मैं उनसे कुछ कुछ सवाल उनसे करूंगा। क्या नाम हुआ आपका? नाम परिचय दे दीजिए।
नाज़नी परवीन।
अच्छा, अब देखिए अभी आपकी तो स्थिति ये है कि आपको शायद आ, कोई समझना भी चाहे तो नहीं समझ सकता, लेकिन क्या कहना चाहेंगे बिहार सरकार के लोगों से?
हम सरकार से मदद लेना चाहते, मेरा आगे पीछे कोई नहीं जो हमें सहायता, मेरे बच्चे लोग को भविष्य बने, पेट में एक खाना के लिए कुछ चाहिए, एक नन्हा सा जान पेट में बोल रहा उसका मदद चाहिए।
जी, किस प्रकार की मदद? रोइए मत। जी जी।
परिवार कैसे चल पाता है अभी?
वही रहते थे, एक मुर्गी का दुकान था, ये पहला बार ये काम किए थे दो चार आदमी मिलकर कि मतलब आगे कुछ हम लोग कमाएंगे, गरीब आदमी है तो कुछ आगे शुरू में यही घटना हो गया।
जी। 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 ड्राइव कौन कर रहा था?
ड्राइवर तो अभी मुन्ना सेठ।
नहीं, नहीं। अ, मैं दिखाना चाहूँगा, चाहे जो भी हो, जैसे भी हो, कहीं ना कहीं एक इस परिवार के अ, मन में, उस व्यक्ति के मन में एक विश्वास था कि अगर हम इस काम को करेंगे ना तो कहीं ना कहीं मेरा परिवार का भरण पोषण और अच्छे से हो सकेगा। लेकिन उनको नहीं पता था कि जहाँ वो जा रहे हैं या जहाँ से वो आ रहे हैं, शायद वो दिन उनका आखिरी दिन होगा, उनको नहीं पता था। और बाकी बाकी मैं इस चीज़ को दिखाने का प्रयास किया कि परिवार की स्थिति क्या है। उनके बड़े पुत्र हैं, मैं उनसे भी बात करने का प्रयास करूंगा। क्या नाम हुआ आपका?
मोहम्मद तबरेज़ अली।
अच्छा, अभी क्या करते हैं आप?
पढ़ाई करते ट्वेल्थ में।
कौन से ट्वेल्थ में। अभी आपके पिता के जाने के बाद तो पूरी जिम्मेदारियां आपके सर पे आ, आ गई होगी, तो क्या लगता है आपकी पढ़ाई इसी तरह कंटिन्यू चल पाएगी या नहीं चल पाएगी?
कोशिश करेंगे अगर सब मिल के मदद करें तो।
जी, क्या कहना चाहेंगे सरकार से?
सरकार से यही करेंगे कि हम लोगों को कुछ देखा जाए आगे के लिए, पढ़ाई के लिए, घर के लिए।
देखिए, इस परिवार का हर एक व्यक्ति कहीं ना कहीं सरकार से उम्मीद लगा करके कह रहा है ना कि अगर सरकार के लोग चाह जाए ना, बिहार सरकार के लोग, मंत्री, विधायक, जो भी मेरे वीडियो को देख रहे हैं, मैं पर्सनली यहाँ के जिलाधिकारी महोदय जी के पास ये वीडियो को भेजने वाला हूँ, मुख्यमंत्री जी के पास ये वीडियो भेजने वाला हूँ। आप लोग कृपया समय निकाल करके इस वीडियो को देखिएगा और कहीं ना कहीं इस परिवार के एक नज़र जरूर डाल लीजिएगा। और ख़ासकर इस महिला पर तो एक नज़र और डाल लीजिएगा कि इनके चार पुत्र और एक पांचवा पुत्र जो अभी इस दुनिया में आया भी नहीं है, उसका जीवन यापन कैसे चलेगा, मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। बाकी मैं इस दर्द को तो बता नहीं सकता, ये दर्द जिसको होता है ना वही समझ पाता है। बाकी मेरा निवेदन रहेगा, हाथ जोड़ करके मैं निवेदन करूंगा, नीतीश कुमार जी, इस परिवार पर आप एक बार एक नज़र जरूर डालिए और इस परिवार की सख्त से सख्त आपकी ज़रूरत है, इस ज़रूरत को आप जरूर पूरा करिए और जो भी मुआवजा राशि होती है जल्द से जल्द इस परिवार को मुआवजा कर देने का प्रयास करिए। बाकी अ, मैं यहाँ के कुछ लोग हैं, मैं उनसे भी बात करने का प्रयास करूंगा। अच्छा, जो जिनका मौत हो गया वो आपके चाचा चाचा लगेंगे।
चाचा लगेंगे, हाँ हमारा मालिक।
अच्छा, कैसे स्वभाव के व्यक्ति थे वो?
उनका स्वभाव बहुत ही अच्छा था, बहुत ही क्या बोले, पूरा मतलब आज गांव रो रहा है।
जी।
उनके जो बस हम लोग से यही है कि उनका छः चार गो लड़का और दो लड़की है जवान उनका कोई अब आगे पीछे कोई करने वाला नहीं है।
जी। कोई नहीं, उनके जो भाई हैं वो लोग भी अब नहीं कर सकते।
मतलब नहीं, बहुत असमर्थ है, बहुत गरीब व्यक्ति हैं वो, उनके ही पूरा परिवार आश्रित था, पूरा परिवार उन पे ही चलता था।
जी। जी।
वो सोच रहे थे कि कुछ करके पार्टनरी में वो मतलब धंधा चालू कर रहे थे परिवार को अपने पालने के लिए।
जी।
आप देख ही रहे हैं कि चार लड़का दो लड़की है।
जी। जी, क्या कहना चाहेंगे?
हम लोग यही चाहेंगे बिहार सरकार से कि उनको जो है सहायता जल्द से जल्द मिल सके, इसलिए कि कमाने खाने वाले व्यक्ति हैं वो तो चले गए हैं, पूरा सर जो है परिवार है उनके आश्रित था।
जी।
अब तो बेचारे बच्चे लोग दाने दाने का मोहताज हो जाएंगे।
जी।
यही है कि हम लोग प्रयास करेंगे कि नहीं सरकार जल्द से जल्द उनको
जी।
अ, देख सकते हैं कि यहाँ का हर एक व्यक्ति, यहाँ पर जितने भी व्यक्ति मौजूद है ना, कहीं ना कहीं सरकार से एक उम्मीद लगा करके बैठा है कि अगर सरकार के लोग चाह जाए ना तो इस परिवार के अ, भरण पोषण अच्छे तरीके से हो सकता है। बाकी मैं घर की स्थिति दिखाने का प्रयास करूंगा, कैमरामैन से निवेदन करूंगा बाहर से इस दृश्य को दिखाया जाए कि किस प्रकार से मिट्टी अ, के दीवारों पर अ, कराकट डाला हुआ है, जिसको गांव की भाषा में कराकट लोग कहते हैं, अ, जो सीमेंट का बना होता है उसको र- लगा करके किस प्रकार से इस अ, घर को देख रेख किया जा रहा है और किस प्रकार से इस घर में रह रहे हैं। कहीं ना कहीं अगर यहाँ से अ, कुछ भी हो ना तो ये शायद दीवार गिर सकता है, चाहे कुछ भी इस परिवार के साथ हो सकती है। तो मैं निवेदन करूंगा कि कम से कम इस परिवार को इतना हेल्प किया जाए ना कि कम से कम इसको एक अच्छा सा घर जरूर अ, मिल जाए और इनकी जो अ, बेटे हैं बेटियां हैं वो एक अच्छी शिक्षा जरूर हासिल कर लें। मेरा हाथ जोड़ करके निवेदन अ, रहेगा सरकार से, मैं बार बार इस चीज़ को निवेदन करूंगा कि कृपया एक नज़र इस परिवार पर डालने का प्रयास किया जाए। अ, बाकी मेरा प्रयास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मैं युवराज आपसे विदा लेता हूं, मिलता हूं एक और ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।